हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल डिवाज डिजायर आज मैं आपको कुछ बताऊंगी अपने ही स्टॉक के ये क्ले चिप्स के बारे में मैंने आपको पहले ही इतला किया था मैंने बताया था आपको कि ये जितनी सारी क्ले चिप्स है न मैंने ये दूसरी जगह से बनवाया है और मतलब जितना आया था स्टॉक में और मॉस्ट 75-80% बिग गया है तो ऐसे तो टेस्ट में ये बहुत ही लाजवाब है लेकिन मैंने पहले ही अब बताया था मुझे सक था कि ये मैंने दूसरे कोहर भाई से बनाया और बहुत जल्दी बनवाया है तो इसमें क्या क्या है मेरे ये आलू चिप्स स्टार हाट फ्लावर स्क्वेर और ये मेरा जलेवी भी तो मुझे सक था कि में भी ये कोहर उस तरीका से काम करें ना करें क्योंकि काम का प्रोशुड सब दे दे तो मुझे सक है सक है मिन्स एक दो रिवी भी आया है क्योंकि मैं कस्टमर को में फोन करके वापस पूसती हूं कि प्लीज सेर यो रिवी तो हर जगा से आया फॉरेंड में दो जगा पार्सल गया था वहां से पॉर्ष आया रिवी तो इस खैर उन्होंने बहुत ह कम एक सी सिर्फ एक पीसी हाट का लिया था और बाकी फॉर्ण के पार्सल में ज्यादा आलो चिप्स नहीं गिया इंडिया में तो मतलब अलमस्ट खतम ही हो चेका जितने क्ले चिप्स है तो फ्रेंड मुझे ऐसा रिव्यू आया है दो तीन कस्टमर ने कि मैं यह क्ले चिप अने के बाद मैंने इसका क्रंच किया यकीन माने बहुत अर्दी है नौन स्मोकी बहुत ही टेस्टी है जैसे मिटी का फ्लेवर होता हुआ है लेकिन ग्रीटिनेस के सवाल पर मुझे भी एक ग्रीटिनेस इसमें एक कंकड आया तो मैं फुल देखे ऐसा नहीं कि मेरा स्टॉ है और मैं तारीफों की पूल बांदू वैसा नहीं है अगर दिस तरिकर से में सीना ठोक कर 100% एसरेंस देके अपने क्लेपोड बेस्ती हूं कि नौन ग्रीटि है अब मेरा यह जो स्टॉक है यह थोड़ा ही बचा है तो यह निकल जाए या यह कोई ब्रोकर में डाल दूँ जो भी अब मेरा जो नहा श्टॉक आयागा फ्रेंट वहाई मिट्टि का बनेगा जो मेरा क्लेपोड हमेशा से बनता है उनका जो क्लेपोड था पूरा आल अलोवर इंडिया में सभी जानते हैं सब रिसेलर शेलर सभी जूरत है कि मेरा क्लेपोर्ट बहुती ज़्यादा लजीज और टेस्टी था सबसे ज़्यादा टेस्टी है लजीज और नॉन ग्रिटी लेकिन वो कोहर भाई के हाथ में उतना फिनिशिंग नहीं था लेकिन जो फॉरें भी जाता था मेरे पारसल यकीन माने टेकसस गिया है मेरा पारसल और केनाड़ भी गया है और भी एक जघागी है बहरें गया है और इसके इलावा सौदिय है और भी बहूत जघा तो वहां के जितने मेरे जो क्लाइंट है कास्ट मैर जो भी बूले तो उन्नों नहीं था तो से परशाइश के वजे से मुझे दूसरी जगा थोड़ा सा मुढ़ना पड़ा दूसरे कोहर बाय का तलास में गई और यह इनके हाथ में जिसन के पास मैंने पहुंची तो इनके हाथों में तो मतलब दो तीन कोहर अभी एकी नहीं कोई सोचे कि कोहर से मैं काम कर वारी हूँ नहीं क्योंकि मुझे समझ में आ गया तो अभी जो मेरे पास दो तिन कोहर है इनके हाथों मैं ऐसा जादू है न कि आप जो भी जैसा भी सोचो यह अपने हाथों से उनको वैसा सेप दे देंगे मतलब ऐसा कलाकारी है इनके हाथों में ठीक है तो यह आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही था आप से कुछ इनफर्मेशन सेयर करने के यह चिप्स देखे मैं इसको यह छूरी से ऐसे जो जो डट रिवुप कर रही हूं स्क्रैपिंग कर रही हूं इसमें इना फ्रेंड देखे पूरा यह यहलो इस यहलो इस कलर का मिट्टी आ रहा है यह मत्ती मतलब आप बहुत टेस्टी है फ्रेंड लेकिन लिएक्स्neg झ históक में नहीं आयगा तो देसी बहुत ही यहलो कलर का हुलता यह attempt कालर का नहीं है यह क्योंकि मैं बहुत इच्छे क्वालिटी के मिट्वी सुरू से इश्तमाल करती हूँ जो भी काम में करती हूँ पूरा लगन और मं ध्यान वही देती हूँ बहुत महननत से काम करती हूँ ना को स्टूट देखे इसको मेंश इस्क्राबिंग कर रही है। इसको में रिबूफ कर रही हूं तो इसको इसकर ऐसे करना बहुत साडिस्प्रेक्स MVP और बहुत अरदिन्स लगता है फ्रेंट यह बहुत लगिए तो जिनके जिन और एक अजीब सा जिसको आप ASMR बोलो या मन के साटिसफेक्शन बोलो आपको मिलेगा ठीक है यह मैंने उसलेट पैंसिल के संग्भी किया तो मुझे उतना नहीं रिलेक्सिंग लगा बट वेना आप दो विद ग्रीजव में बढ़िए और आपको लिए प्रिजिय आपको लिए अजय दो गवाम लगा उसको स्क्रैपिंग कर ले उसका मिट्टी पुरा येलो इस था अब मैंने एक पंजाब की मिट्टी का भी ये दिखो मैंने किया ऐसा रचिलने की इसका मिट्टी का कलर देखें बिल्कुल रेडार है बिल्कुल रेडार है ये पंजाब की खाने वाली मिट्टी है तो मैंने आ व्हारा मिट्टी का कणिए येलोई स्टैप में आरा है आफ्र बेक्ट किया होँची हाँची फुल बेक्ट नहीं है ठीक है यह पंजाब की मिट्टी की अंधिय है ठीक है कितना इसका कलर डिफरेंस आ रहा है कि आ तो इवाले जो पॉड्र ने यखीन माने बहुत टेस्टी होता है फ्रेंड ठीक है बहुत मज़ा लगता इसको इसमें इसमें आप नकुमर्ट पॉडर लगा के भी खाओ इसको पेश्ट भी बनाओ रेली इट्स एमेजिंग तो मैं आप से रिक्वेस्ट करूँगी जिनके जिनके पास किनों ने पांच किलो भी लिया क्लेचिप्स तो वो ऐसे करके खाएं क्योंकि और फ्रेंड मेरे अभी क्लेचिप्स में हलका ग्रिटिनेस है नेक्स टॉक जो आएगा बैं आपको दिखाओंगी उसमें ग्रिटिनेस घाइप हो जाएगा नापता हो जाएगा यह मेरा वादा है ठीक है और आपको मालूँ म मैं अपके हर वादा को सरा आखों पर रखती हूँ और पूरा करने की कोसिस करती हूँ आप लोगों की फरमाईज को तो फ्रेंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ मेरे हर चैनल को हर वीडियो को लाइक करें उसको आप सबस्क्राइब अगर मेरे चैनल पर नया है तो प प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी करें और भी मेरे काफी सारा नया डिजाइन आ रहा है तो मैं अब सोच रही हूँ पूरे अपने क्रेपोड का सबका डिजाइनी चेंज कर दूँ क्यूंकि बहुतों को बहुत जिसा ऐसा बात लग रहा है किसी का देखी हमारे यहा कंद ऐसे मिट्टी के बर्तर कुल्कता फेमस सी मिट्टी के बर्तर के लिए तो देखे मैंने स्क्रैपइंग किया उपस का पूरा रिमूऌव उपर का ड़ट कर दिय करने के बाद में यह रहा हाथी हमारे लगए न डैस से में हलका इलका जरुज जो सिलकी सिलकी टॉड़र आपके हाथों में लगेगा तो आपको बहुत ही प्यारा सा फिलिंग आएगा और फिर क्रंच करोगे तो बहुत ही नमजा आएगा तो इसको साफ कर ले थोड़ा सा क्योंकि वह उनका कहना था कि वह जो से रोटी बनाते हैं न हम तो ड्राइप आडर फिर रोटी के उपर लग करेंगी तो अब वह ऐसा नहीं आएगा से कहत तो फ्रेंड देखें बहुत ही अच्छा यह है आपको अच्छा लगेगा साटिस्फेक्शन और यह बहुत ही क्लीनिंग होने के बाद में एक अच्छा खुस्बू देगा तो फ्रेंड प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब क चैनल ठीक है और इसके लावा क्या बोलूँ में कोशिस मेरा भी यही है कि मैं अपने जारे इंटायर डिजाइन को चेंज कर दूँ ठीक है पूरा इंटायर डिजाइन मेरा चेंज हो जाएगा आप आने वाले कुछ पलों में देखेंगे कि मैं पूरा क्लेपॉट के डिज अच्छी होती है और इस पर में बहुत मेहनत करती हूं देखिए मैंने भिंगा के से स्क्रैविंग किया इसका बहुत ही मज़ा लगता है तो यह उत्रह ठंडर ठंडर लगेगा आपके हाथ बहुत अच्छा लगेगा और क्या बताओं फ्रेंड मैं यही सब है और नया स्ट बहुत खतम हो गया मेरा तो अभी मैं यहां पर चट पूजा भी चल रहा है कोलकता में तो उसके कारण मैं अभी नया स्टॉक के वो वो लोग जो है न कोहर भाई लोग तो दे बिलॉंग स्टू बिहारी आ तो फिर बिहारी मिंस टे डू दिस आ डे डू दिस टे परफॉर् तो बस मुझसे बने फ्रेंट यही मेरा उमीद है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शियर उनसे करें जो भी टिक